क्या आपको उसके precautions लेने चाहिए उसकी treatment क्या है कि यह है मेरा cotton यह है जैक और यह है मेरा zig तो वो थोड़ा dangerous हो सकता है आप देख सकते हो कि यह थोड़ी light skin है और float हो रही है या फिर आप वेट के पास लेके जाए और अगर आपके हापे वेट हो तो जल्दी से जल्दी आप उसकी treatment करें अभी उसका जो white-ish skin है वो नहीं दिख रहा है लेकिन जैसे मैं इसको पानी में add करूंगा यह रहे बड़े टर्टल्स में भी सेम है आपको डर्णा नहीं है बेबी टर्डल्स में भी same case होता है और बड़े टर्टल्स में भी same case होता है और अगर आपको मेरे पे क्या आपके टर्टल में इस तरह का प्रॉब्लिम है तो ये वीडियो आपी के लिए है तो है गाईस this is Raj and you are watching Pat Shalam तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ कि टर्टल्स के स्किन में जो प्रॉब्लिम होता है मतलब टर्टल्स की स्किन जो baby turtles होते हैं उनकी स्किन जो निकलती है क्या वो dangerous है उसका निकलना या normal है मैं ये सब चीज़े इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ तो हमारा हर वीडियो informative होता है जैसे कि हमारे daily vlogs भी आते है लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको dedicatedly यही बताऊंगा कि turtles की skin जो निकलती है जो white जो skin जैसे निकलता है जो skin ही होती है लेकिन कुछ परत निकलती है वो अच्छी होती है या dangerous होती है क्या आपको उसके precautions लेने चाहिए उसकी treatment क्या है और ये सब चीज़े मैं इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ तो अगर आपने इस चानल को subscribe नहीं किया होगा और daily vlogs नहीं देखे होंगे हमारे pets related तो उनमें ये सब चीज़े होती रहती है आती रहती है मैं दिखाता रहता हो और बताता रहता हो तो make sure आप चानल को subscribe करें ताकि कोई भी information आप miss ना करें तो चलिए बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ तो जैसे कि guys आपको आप पहले से देखते आ रहे होंगे मेरे वीडियो तो आपको पता होगा कि यह है मेरा cotton यह है जैक और यह है मेरा जिग तो इनी के उपर मैं एक practical आपको यह detail बताने माला हूँ तो यह देखिए इसकी skin जो है वो proper दिख रही है इसकी skin proper दिख रही है लेकिन इसकी skin देखिए यह थोड़ी निकली हुई है और इसमें से कुछ white निकला हुआ है यह देखिए कुछ white दिख रहे हैं आपको वो निकला हुआ है तो वो चीज क्या है वो अच्छी है आपके टर्टल के लिए या बुरी है तो मैं कहूंगा कि दोनों डिपेंड करता है कि वो किस टाइब का है अगर इस टाइब का होगा आजाओ अगर इस टाइब का होगा उसका स्किन निकला हुआ तो अच्छी बात है क्योंकि ये एक sign होता है कि आपका turtle जो है वो grow कर रहा है और अगर whitish जैसे cotton होता है, cotton के उपर, ये वाला cotton नहीं, ये हमारा cotton है ये वाला cotton नहीं, cotton जैसे कुछ soft-soft आपको दिखता है उनके skin के उपर तो वो थोड़ा dangerous हो सकता है, आप देख सबते हो कि ये थोड़ी light skin है और float हो रही है ये आपको पानी में भी, पानी में भी float होते हुई देखेगी, बहुत टाइम ऐसे होता है कि पानी में भी आपको बहुत जादा दिखने लगता है बहुत जादा गंदगी जैसे दिखता है कि शायद ये कुछ फंगल इंफेक्शन हुआ है या ऐसे कुछ होता है तो ऐसे नहीं है अगर ऐसी स्किन लटकती होई दिख रही होगी वापिस मैं आपको दिखाता हूँ ये देखिए उसके गर्दन के यहाप है उसके पेरों के यहाप है अभी तो फिलाल गर्दन के यहाप है वो पतली परत है तो इसमें डरने की कोई भी बात नहीं है ये इनका नॉर्मल रूटीन है अगर ये ऐसे होता है इनका स्किन जो होता है यह नॉर्मल बात है क्योंकि जैसे कि आपने देखा होगा कि snakes में भी skin जो होती है वो उतरती रहती है तो इन में भी skin उतरती है क्योंकि यह भी reptiles है इनका shell भी निकलता रहता है, shed करता है और इनकी skin भी shed करती रहती है तो आप देख सकते हो कि उसकी skin जो है वो ले टकरी है जो कि बुरी बात नहीं है अच्छी बात है लेकिन जैसे मैंने बताया आपको अगर cotton जैसे whitish ज़्यादा दिकरा होगा और उसका smell आ रहा होगा तो आपको ध्यान देना है आपके turtle के पास उसको treat करना है नमक के पानी में light नमक के पानी में रखे या फिर bitadine लगाए या फिर आप wet के पास लिके जाए अगर आपके हापे wet हो तो जल्दी से जल्दी आप उसकी treatment करें ताकि आपका turtle जो है वो ठीक हो जाए तो यह अच्छी sign है growth की जैसे मैं बता रहा था आपको कि यह sign जो है वो अच्छी है उनकी growth हो रही है यह उसकी sign होती है जैसे जैसे उनकी growth होती है उनकी skin और shell जो होता है वो share होता रहता है जैसे कि सापो में होता है जैसे tarantula में वो पूरी body जो exoskeleton है वो निकालते है वै इसको पाणी के बहार भी निकाल देखिए अभी उसका जो वाइट इश स्कीन है वो नहीं दिख रहा है लेकिन जैसे मैं इसको पानी में आड़ करूंगा यह देखिए दिखने लगा यह देखिए इसकी स्कीन जो है वो लटकती हुई दिख रही है तो यह नॉर्मल है मेरा हाथ भी उसके आरपार दिख रहा ह तो यह नॉर्मल चीज है आपको डरना नहीं है तो ऐसे कुछ दिखता है इनका शेट और यह जादा तर बच्छों में जैसे यह बढ़ते हैं वैसे यह दिखना चालू हो जाता है बड़े टर्डल्स में भी सेम है आपको डरना नहीं है बेबी टर्डल्स में भी सेम केस होत प्राभ प्राप्राब झाल झाल तो आई भॉक आपको ये वीटियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुगा तो सब्सक्राइब कीजिए क्यूंकि हर एक व्लॉग में आपको अलग-अलग pets मेरे पास बहुत सारे pets है जैसे की tarantula है, turtles है और iguana है, cichlits है, pond है मेरा बड़ा, एक terrace पे मारा बहुत बड़ा pond है और fishes है जैसे की tetra fishes है मैं आपको दिखाई देता हूँ तो ये देखिए ये भी मेरे पास fishes है और ये मेरा dinesh, ये मेरा cichlits tank तो ऐसे बहुत सारे pets है और आने भी वाले है, बहुत सारे family members जो है जैसे pets है वो आने वाले है तो उनी के उपर informative videos होते है, vlogs होते है और daily vlogs आते है इस channel पे तो make sure आप किसी को भी miss ना करें ताकि आपको health मिलती रहे, information मिलती रहे और अगर आपको मेरे pets उनकी information और daily vlogs देखना है तो चैनल को subscribe जरूर करें तो आज की लिए इतना ही, तब तक, keep your pets healthy, bye friends, मिलते हैं next video में